नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। तीन दिन के महामिशन कश्मीर पर गृह मंत्री अमित शाह पाकिस्तान से सटे राजौरी से भरी तगड़ी हुंकार, पहाड़ी, गुर्जर और बकरवाला को मिला आरक्षण, बौखलाए चीन पाकिस्तान। चुनाव आयोग का बड़ा एक्शन, सभी राजनीतिक दलों को लिखा पत्र, मुफ्त की रेवड़ी और खोखले चुनावी वादे न करें राजनीतिक दल। शराब शिक्षा के बाद एक और घोटाले में फंसी आप सरकार, एलजी ने अब बिजली घोटाले में दिए जांच के आदेश, Kejriwal पर लगे घोटाले के आरोप। PFI से कनेक्शन पर IB की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा, केरल में 873 पुलिस वालों की PFI से थी सांठगांठ, IB ने DGP को भेजी रिपोर्ट। कांग्रेस की bharat Jodo Yatra पहुंची कर्नाटक, बीजेपी शासित राज्य में Sonia Gandhi और प्रियंका वाड्रा 6 अक्टूबर को होंगी यात्रा में शामिल। सबसे पहले खबर की शुरुआत अमित शाह के मिशन कश्मीर से करते हैं। अमित शाह तीन दिन के कश्मीर दौरे पर हैं, जहां वो कश्मीर को कई बड़ी-बड़ी सौगातें देने पहुंचे हैं। शाह ने अपने दूसरे दिन की शुरुआत मां वैष्णो देवी के दर्शन करने के बाद पाकिस्तान से सटे राजौरी में रैली को संबोधित करके की और ऐसी हुंकार भरी जिसकी आवाज पाकिस्तान के कानों तक पहुंची होगी। साथ ही शाह ने कहा कि धारा 370 हटाएंगे तो खून की नदियां बहेंगी, लेकिन आज की जनसभा उनको करारा जवाब है। विकास की भी बात की, घाटी में शांति की भी बात की, साथ ही पहाड़ी समुदाय को बड़ा तोहफा भी दिया। डॉक्टर साहब, शाह का ये दौरा कितना अहम और विपक्ष पर कितना करारा झटका है?
देखिए, जिस तरीके से अमित शाह की रैली हुई और जो लोगों का हुजूम वहां पे आया,
जी।
तो डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में जनता जिसके साथ वही राजा।
हम्म। जी।
तो जनता ने बता दिया कि, कि कौन किसके साथ है और अमित शाह वहां मौजूद हैं और चारों तरफ से मोदी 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 की गूंज सुनाई दे रही। तीन बातें आज साबित हुई।
जी।
वो तमाम लोग जो ये दिल्ली में बैठ के लोगों के दिमाग में ये कूड़ा डालते थे कि आर्टिकल 370 हटाए तो कश्मीर हाथ से निकल जाएगा,
जी।
हाथ से निकला नहीं, कश्मीर भारत के साथ और जुड़ गया।
जी।
दूसरी चीज, वहां पे जो पॉलिटिकल एक तरीके से पार्टियां ऑपरेट कर रही थी, जो परिवारवादी पार्टियां जो कश्मीर को सिर्फ लूटने का एक तंत्र समझती थी,
हम्म। जी।
उनको भी जवाब मिल गया। मैं आपको बता दूं, वहां कई सारी नई नई पार्टियां आ गई हैं। किसके विरोध में? भारतीय जनता पार्टी के विरोध में नहीं, बल्कि वो जो ट्रेडिशनल तरीके से जो यहां पे कांग्रेस पार्टी द्वारा सिंचित परिवारवाद वाली राजनीति को जो पोषित किया गया कश्मीर में, उसके खिलाफ वहां पे जनता खड़ी हो गई।
हम्म।
और तीसरा जो सबसे अहम है वो ये कि अगर इरादा सही हो, पॉलिसीज का जो ओरिएंटेशन है वो सही दिशा की ओर हो और विकास का एक एक पैसा जमीन पे अगर लगता है तो पॉपुलैरिटी जो आज दिखी, जो जनता आज वहां पहुंची, वो इन चीजों को साबित करती है। बहुत बड़ा दिन देश के लिए भी, भारतीय जनता पार्टी के लिए भी और कश्मीर के लोगों के लिए भी। जिस तरह का माहौल वहां दिखने को आज मिला वो कलेजे को सुकून देने वाला था।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, अमित शाह का कश्मीर दौरा पाकिस्तान चीन को बेचैन किए हुए है, साथ ही विपक्षियों को भी चित किए हुए है। चित तो राजनीतिक दल भी चुनाव आयोग के एक्शन से हो गए हैं। चुनाव आयोग ने सभी राजनीतिक दलों को एक पत्र लिखा है और इस पत्र में आयोग ने राजनीतिक दलों को चुनावी वादों को लेकर आगाह किया है कि राजनीतिक दल कोई भी खोखला चुनावी वादा न करें। जो भी चुनावी वादा किया जाए उसमें इस बात का ख्याल रखा जाए कि क्या वो आर्थिक रूप से पूरा किए जाने लायक है। मुफ्त की सौगातें या चुनावी रेवड़ी बंद करने पर जारी बहस के बीच आयोग ने दलों को ये बड़ा आदेश दिया है। डॉक्टर साहब, चुनाव आयोग के इस एक्शन के बाद आपको क्या लगता है, राजनीतिक दल अपने इस वादों पर रोक लगा पाएंगे?
देखिए, उनको रोक लगाना पड़ेगा क्योंकि Election Commission की जो चिट्ठी जो आज रिलीज हुई है, उनसे 19 अक्टूबर तक इस चिट्ठी के ऊपर अपने रिएक्शन को बताने के लिए कहा गया है। क्या है इस चिट्ठी में? इस चिट्ठी में साफ साफ कहा गया है कि ये जो झूठ की राजनीति, ये रेवड़ियां बांटने की जो राजनीति एक नई प्रथा जो चल गई, जिससे दुनिया के कई देश तबाह और बर्बाद हो गए। बहुत सारे इस तरह के केजरीवाल टाइप के लीडर्स बड़ी बड़ी कंट्रीज में, अगर आप गूगल करेंगे आपको मिल जाएगा कि इकोनॉमिक हालात बिगड़ने से, इसी तरह की राजनीति से, श्रीलंका पड़ोसी में एग्जाम्पल है, कोलंबिया इससे भी बड़ा एग्जाम्पल है कि जहां इतनी अच्छी तरीके से राजनीति वहां पे इकोनॉमी चल रही थी, वहां 600 फीसदी 600% की महंगाई क्यों? तो वहां चावेज जैसा Kejriwal पैदा हो गया था, तो इसको तो रोक लगाना है। तो Election Commission ने यही कहा है कि जो अगर आप झूठे वादे करोगे, रेवड़ी वाला ये फ्री वो फ्री, तो ये जो घोषणा करके लोगों से आप वोट लेते हो तो उसके बारे में आपको डिटेल भी देना होगा, कितना पैसा खर्च होगा, कौन-कौन बेनिफिशरी होगा, कितने पैसे लगेंगे, और साथ ही उसके साथ ये भी बताना पड़ेगा कि उस राज्य की माली हालत क्या है, कितना कर्ज है, कितना डेफिसिट है, और जो आप योजना लेकर के आओगे उसके लिए पैसे कहां से लेकर के आओगे। तो ये सारी चीजें बताने के बाद तो कोई पॉलिटिकल पार्टी अब इस तरह का ड्रामा नहीं कर सकेगी। वो इसलिए नहीं कर सकेगी, अगर आप वहां झूठ बोलोगे, आप गलत तरीके से गलत बयानी करोगे, तो आपका सिंबल भी जाएगा और चुनाव लड़ने के दौरान आपके ऊपर प्रतिबंध भी लग जाएगा। तो ये एक कड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट के आदेश के, के तहत Election Commission ने आज लिया है। आज का दिन इस मायने में हिंदुस्तान की राजनीति की साफ सफाई हो, एक अच्छा चुनाव हो, अच्छा वातावरण बने राजनीति का, उस लहजे से आज एक बड़ा ऐतिहासिक दिन है।
जी डॉक्टर साहब, राजनीतिक पार्टियों को लगातार झटके मिल रहे हैं तो वहीं Kejriwal के भी लगातार घोटाले पर घोटाले सामने आ रहे हैं। शराब घोटाले, जल घोटाले, शिक्षा घोटाले के बाद अब Kejriwal सरकार पर बिजली सब्सिडी में घोटाले का इल्जाम लगा है। ये घोटाला करीब दस हजार करोड़ का है और हर मामले में एलजी ने जांच बिठाई है। इस मामले में भी एलजी ने रिपोर्ट तलब कर ली, सात दिन के अंदर रिपोर्ट मांगी है, जिससे Kejriwal बौखला रहे हैं और बीजेपी पर ही आरोप मढ़ रहे हैं। डॉक्टर साहब, Kejriwal का ये बिजली घोटाला क्या है?
बिजली घोटाला दरअसल कुछ इस विभाग से जुड़े हुए लोग, कुछ लॉयर्स और कुछ समाज सेवी ने एक अर्जी दी और बताया कि ये चार पांच पॉइंट्स हैं जिसके तहत Kejriwal बिजली विभाग में घोटाला कर रहा है। ये जो सब्सिडी दी जा रही है उसमें बहुत बड़ा घोटाला हुआ है। अब इसको लेकर के सक्सेना साहब ने, एलजी ने मुख्य सचिव को चिट्ठी लिख दी, दे दिया कि भाई सात दिन के अंदर में बताइए क्या माजरा है इसमें, क्या-क्या पॉइंट्स हैं। तो पॉइंट्स बहुत ही सिंपल हैं। ये जो सब्सिडीज जो दी जाती है वो डिस्कॉम कंपनीज को दी जाती है।
जी।
दिल्ली में या दुनिया में कहीं भी बिजली फ्री नहीं मिलती। बिजली का बिल लोग नहीं देते, लेकिन सरकार उन कंपनियों को आपके बिहाफ पे आपके ही पैसे को वो वहां देती है।
जी।
अब 2018 19 फरवरी को जो दिल्ली इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन जो है उसने एक फैसला लिया कि ये जो मुफ्त की बिजली दे रहे हैं या जो सब्सिडी हम दे रहे हैं वो डीबीटी के हिसाब से हो।
हम्म।
मतलब कि जिस तरह से गैस सिलेंडर आप लेते हैं तो पैसा आप पेमेंट तो पूरा करते हैं, लेकिन जो पैसा जो है वो आपके बैंक में आ जाता है।
जी।
उसी हिसाब से कि आप बिल भरें लेकिन बिल का जो पैसा जो है वो आपके बैंक अकाउंट में वो वापस आ जाएगा। कहीं कोई घपलाबाजी नहीं, बहुत ही ट्रांसपेरेंट सिस्टम है।
हम्म।
लेकिन 2018 से लेकर अब तक फैसला ले लिया गया, लेकिन Kejriwal ने डीबीटी सिस्टम नहीं लागू किया। क्यों नहीं लागू किया? वो इसलिए दो चीजें, एक ये मालूम चल जाता कि कितने बेनिफिशियरीज हैं, किन किन लोगों को इसका फायदा हो रहा है, ताकि वो फिर प्रोपेगेंडा नहीं कर सकेगा।
हम्म।
अगर मालूम चल जाए कि भाई इतने हाउस होल्ड को है, दिल्ली में इतने हाउस होल्ड हैं, तो इसका तो झूठ खत्म हो जाएगा। तो इसलिए, और दूसरा जो सबसे अहम है कि डीबीटी होगा तो ऑडिट भी होगा। आपने अब से लेके माने 2018 के बाद से उसकी कोई ऑडिटिंग ही नहीं हुई है, और ये संशय ये सीएजी की रिपोर्ट ने दिया। पहली चीज ये। दूसरा, जो बोर्ड है उसमें एक्सपर्ट्स लोगों की पहले नियुक्ति होती थी, ये कट्टर ईमानदार इस घोटाले को अंजाम दे सके, इसलिए बोर्ड के अंदर जो है उसने आम आदमी पार्टी के एक स्पोक्स पर्सन जस्मीन शाह उसको बिठा दिया, और दूसरा अपने राज्यसभा के जो एमपी हैं एनडी गुप्ता, उसके बेटे नवीन गुप्ता को बिठा दिया कि ताकि ये सारे घोटाले के ऊपर जो है वो नियंत्रण रह सके।
हम्म। हम्म।
तीसरा अहम चीज, लेट फी लेती है कंपनियां, लेट फी लेती है 18%, दिल्ली सरकार के पास वो सिर्फ 12% जमा करती है।
हम्म।
6% कहां गया? 6% कहां गया? ये 6% के चक्कर में बिजली कंपनियों को अब पिछले 3-4 साल में 8,500 करोड़ रुपए फायदा हो गए। भाई तुम्हारा हिस्सेदारी किसमें कितना है? आप ऐसी नीति लगाओगे जिसमें सरकार को नुकसान हो। आप इससे भी और अहम बात, दो कंपनियां उसके 21,250 करोड़ बकाया है। ये डिस्कॉम कंपनियां डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं, बिजली बनाती नहीं है, बिजली खरीदती हैं। दिल्ली में बिजली की पैदाइश होती है, दो तीन बिजली थर्मल पावर्स हैं यहाँ पे जहाँ बिजली तैयार होती है, उससे ये लोग खरीदते हैं और ये बांटते हैं और उसके बाद वो सारा कुछ मैनेज करते हैं। तो जो दिल्ली सरकार के द्वारा जो बिजली बनाई जाती है तो ये कंपनियां जो लेती हैं उसका माने बाकाया इन कंपनियों का वो 21,250 करोड़ है। ठीक, अब ये पैसे वो लेता नहीं, बल्कि उनको ये छूट दे रखी है कि तुम्हारे तुम्हारे को जो सब्सिडीज हम देते चले जाएंगे उससे वो माइनस होता चला जाएगा। ये इलीगल काम है, ये इलीगल काम है। और अभी तक 11,000 करोड़ के आसपास वो पैसा पड़ा हुआ है उधर। तो ये जो इर्रेगुलरिटीज है, ये discrepancies जो हैं, दिल्ली की जनता ने आपको वोट दिया, फ्री बिजली आप बांटना चाहते हो, अच्छी बात है, लेकिन कानून तोड़ने का अधिकार तो किसी ने नहीं दिया आपको। घूस कमाने का, पैसे लूटने का, घोटाला करने का अधिकार सिर्फ इसलिए दे दिया जाए आपको क्योंकि आप फ्री बिजली फ्री पानी देते हो, ये तो होगा नहीं। देश का कानून है and that is going to catch up.
Ji doctor साहब, गुजरात चुनाव सर पर है और Kejriwal घोटालों में फंसते चले जा रहे हैं, तो वहीं PFI पर पकड़ इतनी मजबूत हो गई है कि लगातार खुलासे पर खुलासे हो रहे हैं। IB की रिपोर्ट से एक बड़ा खुलासा हुआ है और ये खुलासा केरल के पुलिस वालों को लेकर हुआ है। Kerala Police के कम से कम 873 अधिकारियों के बैन PFI से संबंध सामने आए हैं, जिसमें एसआई एसएचओ रैंक के अधिकारी हैं। IB ने अपनी इस रिपोर्ट को DGP को भेज दिया है। डॉक्टर साहब, IB की रिपोर्ट से बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, लेकिन क्या केरल की तरह जो पुलिस ऑफिसर इसमें मिले हुए हैं, किसी और राज्य में भी ऐसा हो सकता है?
हर राज्य में होगा। ये बहुत दहलाने वाली खबर है ये कि एक आतंकी संगठन किस तरीके से पुलिस फोर्स के अंदर पेनिट्रेट कर गया।
जी।
ये कैसे हो सकता है कि खाकी वर्दी वाले एक आतंकी संगठन के दलाल बन जाएं?
हम्म।
क्या लेना देना है आपको भाई PFI से? और मेरा यह हंच है कि सारे नाम पब्लिक किए जाने चाहिए और आप पाएंगे कि इसमें बहुत ज्यादा संख्या में मुस्लिम पुलिस अधिकारी होंगे। ये खाकी वर्दी पहनकर जिहाद का धंधा इस PFI ने शुरू कर दिया है। PFI के डिजाइन्स ऐसे नहीं हैं। ये जो कह रहा है कि 2047 में हिंदुस्तान को इस्लामिक देश घोषित कर देना है, तैयारी इसकी पूरी है। आप देखेंगे कि जेएनयू हो, जामिया हो, अलीगढ़ हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, टिस हो, तमाम जहां जहां ये अर्बन नक्सल्स पेनिट्रेट कर चुके हैं वहां वहां मुस्लिम प्रोफेसर्स ये PFI के लिए काम करते हैं। इस तरह की रिपोर्ट भी बननी होनी चाहिए।
जितने भी नाम आ रहे हैं, अगर इस वामपंथी सरकार केरल की, उसमें जरा सा भी हिंदुस्तान के संविधान, केरला के लोगों और हिंदुस्तान के बारे में चिंता है, इमीडिएटली ये सारे पुलिस अधिकारियों को गिरफ्तार कर लेना चाहिए। आपका कोई बिजनेस किसी आतंकी संगठन के साथ नहीं हो सकता। ये काम एक ट्रीजन का है, देशद्रोह है ये, और आम आदमी कोई करे तो उसको तो दूसरे तरीके से डील किया जा सकता है। जब रक्षक ही भक्षक बन जाए तो इसका इलाज ढूंढने के लिए बहुत शक्ति बरतनी पड़ेगी।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव कार्यक्रम जोरों पर चल रहा है, खड़गे और थरूर अपने अपने अभियान पर निकले हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की bharat Jodo Yatra चल रही है। यात्रा कर्नाटक पहुंच चुकी है, उसी के साथ एक महत्वपूर्ण चरण में प्रवेश कर गई है, क्योंकि राज्य में अगले साल चुनाव होने हैं और ये पहली बार है जब ये भाजपा शासित राज्य से गुजर रही है, जिसमें 6 अक्टूबर को Sonia Gandhi और प्रियंका गांधी भाग लेंगी, यानी कि राहुल को Sonia Gandhi का साथ मिलने वाला है। डॉक्टर साहब, सोनिया और प्रियंका का यात्रा में शामिल होना पार्टी के लिए कितना अहम माना जाए?
देखिए, मुझे तो बड़ा कॉमेडी सा लग रहा है, भंडोल होना है, सब कुछ भंडोल हो जाएगा। <laughs> वो क्यों हो जाएगा मैं बता रहा हूं। Sonia Gandhi दिल्ली में बाकायदा प्रेस विज्ञप्ति निकालती है, हर स्टेट कांग्रेस कमेटी को ये आदेश देती है कि कोई भी हमारा ऑफिशियल उम्मीदवार नहीं है,
जी।
कोई भी पदाधिकारी किसी भी उम्मीदवार के लिए कैंपेन नहीं करेगा।
हम्म।
ठीक, हालांकि खड़गे को उन्होंने खड़ा किया और ये कह रही भाई कोई प्रचार प्रसार नहीं होगा,
हम्म।
और मीडिया में खबर को दबाया जा रहा है कि माताजी तो जा ही रही हैं, बहना भी पहुंच रही हैं थोड़ा मोरल बूस्टअप करने के लिए,
जी।
लेकिन खड़गे साहब भी जा रहे हैं। अब खड़गे साहब वहां जाएंगे, इसका मतलब Sonia Gandhi, Rahul Gandhi ये प्रचार कर रही हैं भाई खड़गे की।
जी।
अब मैंने कहा कि भाई भंडोल हो जाएगा सब कुछ।
हम्म।
जब यह खबर शशि थरूर के पास पहुंची, शशि थरूर ने कहा, एक नया विस्फोट कर दिया।
जी।
उसने कहा कि मैं Rahul Gandhi का उम्मीदवार हूं, खड़गे जो है Sonia Gandhi का उम्मीदवार है, मैं Rahul Gandhi का उम्मीदवार हूं। Rahul Gandhi के को बहुत सारे उनके सलाहकारों ने कहा कि भाई शशि थरूर को ये कर दो, और वो मान गए और मेरी भी बात हुई, उन्होंने मुझे कहा कि भाई चुनाव लड़ो, तो मैं Rahul Gandhi के आशीर्वाद से चुनाव लड़ रहा हूं। ये कांग्रेस पार्टी का क्या होगा, वे समझ ही नहीं आ रहा। भाई आप जो कहते हैं ना मैं भस्मासुर, कि अपने ही सिर पे जो है आपने हाथ रख दिया और खुद को भस्म कर डाला।
जी।
गुजरात में स्थिति खराब है, हिमाचल में स्थिति खराब है, कर्नाटका में स्थिति खराब है, जहां जहां चुनाव होने वाले हैं वहां कोई ध्यान नहीं, लीडरलेस स्टेट यूनिट वहां पे जो है घूम रही कि भाई क्या करें। अब तो सुनने में आ रहा है कि कांग्रेस के उम्मीदवार गुजरात में वो चोरी चोरी चुपके चुपके आम आदमी पार्टी से बातचीत कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें हो रही है, कॉमेडी चल रहा है, बस सुकून इसी में कुछ लोगों को मिल जाता है कि Rahul Gandhi बारिश में भीगते हुए उन्होंने भाषण दे दिया, क्या तस्वीर है। अरे भाई, तस्वीर से किसी की तकदीर नहीं लिखी जाती, मेहनत से, अकलमंदी से तकदीर लिखी जाएगी। जिस तरीके से ये bharat Jodo Yatra आगे बढ़ रही है, कांग्रेस पार्टी उतनी ज्यादा टूट की कगार पर बढ़ती जा रही है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।